येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं। मुनित्रयं नमस्कृत्य तदूक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते। कारकप्रकरण का आज पांचवा पाठ है। पिछले पाठ में हमने सुप प्रत्यय लगाने के पांच प्रयोजन देख लिए। उसमें से तीन प्रयोजन हर सुप प्रत्यय के बारे में दिए जाते हैं। पद का निर्माण, पदार्थ के धर्म की अभिव्यक्ति और वचन का निर्देश। जैसे कि राम शब्द से सुप प्रत्यय लगाने पर रामः रामौ रामः ये पद बन गए। इन्हीं सुप्रत्ययों से रामत्व की, पुंस्त्व की अभिव्यक्ति हो गई और राम के एकत्व, द्वित्व, बहुत्व का भी निर्देश हो गया। तो ये तीन प्रयोजन हर सुप प्रत्यय के प्रयोजन है। बाकी बचे दो प्रयोजन, कारक और संबंध, इनका निर्देश, ये कुछ विशिष्ट सुप्रत्ययों से विशिष्ट स्थिति में दर्शाए जाते हैं। इसी संदर्भ में आगे हमने अनभिहिते ये अधिकार सूत्र भी पढ़ लिया। अनभिहिते मतलब कि न अभिहिते, जो कारक किसी अन्य पद्धति से निर्दिष्ट ना हो उसका शब्द से निर्देश करने के लिए सुप प्रत्यय जोड़ा जाएगा, इस अधिकार के सूत्र का प्रयोग हो जाएगा। ये इस अनभिहित अधिकार का मतलब है। अन्य पद्धति से निर्दिष्ट न हो मतलब किस किस से, तो वहां काशिका में, कौमुदी में भी वहां परिगणन किया गया है, लिस्ट बताइए। तिंग कृत तद्धित समासैः परिसंख्यानम, और उसी में वामन ने निपात को भी जोड़ दिया है। निपातेन अभिहिते कर्मणि न कर्म विभक्तिः परिगणनस्य प्रायिकत्वात्। ये सिद्धांत भी हमने उस समय पढ़ लिया। इसका क्या मतलब हो गया कि अगर कारक तिंग से निर्दिष्ट हो गया जैसे कि पठती, या फिर कृत से निर्दिष्ट हो गया जैसे कि पाचक, या फिर तद्धित से निर्दिष्ट हो गया जैसे कि वैयाकरण, या फिर समास से निर्दिष्ट हो गया जैसे कि जही जोड़, या फिर निपात से निर्दिष्ट हो गया जैसे कि असांप्रतम, तो वहां सुप प्रत्यय फिर से कारक के निर्देश के लिए नहीं लगेगा।
अब यहाँ यह समझना ज़रूरी है कि सुप प्रत्यय नहीं लगेगा ऐसा हमने नहीं बोला। सुप प्रत्यय तो अवश्य लगेगा क्योंकि उसके अन्य भी प्रयोजन है, लेकिन उस सुप प्रत्यय से कारक का निर्देश नहीं होगा और यही अनभिहिते इस सूत्र का आशय है। यह भी समझ लेना कि अनभिहिते इस अधिकार का उपयोग सिर्फ़ कारक के विषय में ही है, संबंध का निर्देश वैसे भी तिंग से, कृत से, समास इत्यादि से नहीं हो सकता। यानी कि संबंध के निर्देश के लिए हमारे पास सुप प्रत्यय छोड़कर अन्य कोई विकल्प नहीं है, इसलिए वहाँ अनभिहित अधिकार का कोई प्रयोजन नहीं। लेकिन कारक विभक्ति के विषय में काशिकाकार ने तिंग, कृत, तद्धित समास और बाद में निपात, इनका परिगणन करके इन विषयों से निर्दिष्ट कारक सुप विभक्ति प्रत्यय से फिर से निर्दिष्ट नहीं होगा, ये बताया है। इसी विषय में हमने आगे ये भी जान लिया कि इस सूची में सुप प्रत्ययों का खुद का निर्देश नहीं है, इसलिए सुप प्रत्यय से अभिहित कारक फिर से दूसरे शब्द पर सुप प्रत्यय लगाकर ज़रूर दिखाए जा सकते हैं, जैसे कि रामः उन्नतम विशालम वृक्षम पश्यति। यहाँ पश्यति इस क्रिया के कर्म कारक का निर्देश उन्नत, विशाल, वृक्ष इन तीनों शब्दों पर कर्म विभक्ति का प्रयोग करके हो गया। इसी तरीके से विशेषण विशेषों में समान विभक्ति सामानाधिकरण्यम हो सकता है, वहाँ अनभिहिते अधिकार का कोई दोष नहीं आता। यह सब देखकर हमने पिछले पाठ में अनभिहिते इस सूत्र की काशिका और कौमुदी व्याख्याएँ पढ़ ली। काशिका में एक अंतिम वाक्य मैंने उस वक्त छोड़ दिया था, उसी का आज अध्ययन करेंगे। यहाँ अंतिम वाक्य में काशिकाकार क्या बोलते हैं? बहुषु बहुवचनम इत्येवम् आदिना संख्यावाच्यत्वेन विभक्तीनाम् उपदिष्टाः। तत्र विशेषणार्थम् इदमारभ्यते अनभिहित कर्मादि आश्रयेषु एकत्वादिषु द्वितीयादयः वेदितव्याः। इस वाक्य का ढंग से अर्थ समझने के लिए, जैसा कि मैंने पिछले वर्ग में भी बोला था, महाभाष्य के कुछ अंशों का अध्ययन जरूरी है। इसलिए आज हम महाभाष्य का कुछ भाग पढ़ लेंगे और फिर काशिका के उस वाक्य का मतलब स्पष्ट हो जाएगा।
इस सूत्र का पूरा भाष्य तो मैं अभी नहीं पढ़ाऊंगा, बस गिनी चुनी पांच छह पंक्तियां हमें पढ़नी है। पहले ही बता देता हूं, आज का पाठ समझने में थोड़ा मुश्किल है, एक बार सुनने पे सब कुछ समझ नहीं आएगा, बाद में एक दो बार रिकॉर्डिंग फिर से सुन लेना, तब ये बातें ठीक से समझ आ जाएगी। तो यहां भाष्य की शुरुआत ही कैसे होती है देख लेते हैं। भाष्य के शुरू में ही हमें दिखाई देता है प्रत्याख्यान वार्तिकम। शुरू में ही वार्तिककार इस सूत्र का प्रत्याख्यान कर देते हैं। प्रत्याख्यान का मतलब हुआ कि ये सूत्र जरूरी नहीं है, इस सूत्र का कोई फायदा नहीं, इस सूत्र को Ashtadhyayi से हटा देंगे तो भी कोई समस्या नहीं, ये बोलना। वैसे थोड़ा सा अभी विषयांतर हो रहा है, लेकिन बता देता हूं, ये प्रत्याख्यान दो तरीकों का होता है। पहले तरीके में ये बोला जाता है कि सूत्र संपूर्ण रूप से गलत ही है, उस सूत्र से बोला गया विधि ही अनुचित है, इसलिए इस सूत्र को Ashtadhyayi से निकाल ही देना चाहिए। जैसे कि पहले अध्याय के पहले पाद का ये सूत्र न बहुव्रीहौ, इस सूत्र के विषय में भाष्यकार ने इस सूत्र को अनुचित मानकर इस सूत्र का प्रत्याख्यान कर दिया है। इस सूत्र को Ashtadhyayi से हटा देना चाहिए। क्यों हटा देना चाहिए? क्योंकि यह गलत सूत्र है, ऐसा भाष्यकार ने इस सूत्र के बारे में निर्णय दिया है। इस तरह के प्रत्याख्यान Ashtadhyayi में वैसे बहुत कम है। दूसरे तरह के प्रत्याख्यान वो है जहां भाष्यकार ये बोलते हैं कि सूत्र में वैसे तो कोई दोष नहीं है, लेकिन इस सूत्र का कोई फायदा भी नहीं होता, इसलिए उस सूत्र को निकाल देना ही अच्छा है। जैसे कि तीसरे अध्याय के पहले पाद का ये इक्यानवेवा सूत्र धातोः, तो इस सूत्र के विषय में बहुत लंबी सी चर्चा करके अंत में भाष्यकार ने धातु ग्रहणम अनर्थकम ये निर्णय दे दिया है। इस सूत्र की Ashtadhyayi में कोई जरूरत नहीं, ये इसका आशय है। या फिर और एक उदाहरण दे देता हूं, कारकप्रकरण में हम अगले ही दो तीन पाठ में इस विषय में चर्चा करेंगे। कारकप्रकरण में अपादान कारक के जो भी सारे सूत्र है, ध्रुवम अपाये अपादानम भीत्रार्थानाम भय हेतु वगैरह, इन सूत्रों में पहला सूत्र ध्रुवम अपाये अपादानम, इस सूत्र को छोड़कर बाकी सारे सूत्र भीत्रार्थानाम भय हेतु से लेकर भुवः प्रभवः तक के अपादान कारक के सारे के सारे सूत्र इसी तरीके से भाष्यकार ने अनावश्यक बोलकर उनका खंडन किया है। इन सूत्रों के बारे में भी हमें भाष्य में प्रत्याख्यान नजर आता है। इस विषय में हम उस समय दो वर्गों के बाद फिर से एक बार चर्चा करेंगे, लेकिन अभी मैंने बस ये पीठिका समझाने के लिए ये सब उदाहरण दे दिए कि प्रत्याख्यान दो भिन्न भिन्न तरीकों का होता है। तो उनमें से यहां अनभिहिते के अधिकार में हम दूसरे तरह के प्रत्याख्यान की चर्चा कर रहे हैं। यहां वार्तिककार जब बोलते हैं इस सूत्र की जरूरी नहीं है, अनभिहित वचनम अनर्थकम, ये सूत्र अनर्थक है, ये जो अनभिहित अधिकार है उसका कोई फायदा नहीं। तो यहां वार्तिककार इस अधिकार को गलत नहीं बोल रहे, वो बस ये बोल रहे हैं कि इस अधिकार का कोई फायदा नहीं है। अब सवाल यह आता है कि क्यों फायदा नहीं है? तो अब यहां वार्तिककार ने यहां कुछ अपने उदाहरण वगैरह दे दिए हैं, इन सबको हम छोड़ देते हैं। बिल्कुल अंत में, इन सारे उदाहरणों के अंत में यहां वार्तिककार एक विशिष्ट वाक्य में इस सवाल का जवाब देते हैं। तो ये सारा अनभिहित अधिकार क्यों जरूरी नहीं है? तो वार्तिककार यहां बोलते हैं, एष एव हि न्याय्यः यद अभिहिते विहितं न स्यात्। इस कहने का तात्पर्य यह है कि एक बार बोले हुए अर्थ का फिर वाक्य में दूसरे शब्द से निर्देश नहीं होता, ये भाषा का सामान्य नियम है और लोक व्यवहार में बच्चा भी इस न्याय को सरल तरीके से समझता है। कोई भी बच्चा घटम कुंभम कलशम आनय ऐसा नहीं बोलेगा, या तो वो घटम आनय बोलेगा या कुंभम आनय बोलेगा या कलशम आनय बोलेगा, लेकिन एक साथ एक ही वाक्य में पर्यायवाची शब्द ऐसे इस्तेमाल नहीं होते। इसी न्याय को हम उक्तार्थानाम अप्रयोगः बोलते हैं। उक्त अर्थ, जिसका अर्थ पहले से ही बोला गया, उसका उसी वाक्य में फिर से प्रयोग नहीं होता। ये सामान्य न्याय लोक व्यवहार में हर जगह प्रयुक्त होने के कारण उसी को फिर से बताने के लिए इतना बड़ा अनभिहित अधिकार बनाने की कोई जरूरत नहीं।
Ashtadhyayi में व्याकरण के नियम होने चाहिए, लोक व्यवहार के नियम नहीं। वाक्य कैसे बनते हैं, शब्दों का उच्चारण किस अवयव से होता है, पर्यायवाची शब्दों का क्या मतलब है, ये सारे लोक व्यवहार के विषय है। उन विषयों का Ashtadhyayi में कोई स्थान नहीं। उसी तरह से एक बार बोले गए विषय को उसी वाक्य में फिर से न दोहराना, यह भी लोक व्यवहार का नियम है। एष एव ही न्याय्यः। न्याय मतलब लोक व्यवहार में, समाज में उचित वर्तन। और कृत, तद्धित, समास इत्यादि से कारक का निर्देश हो जाने पर फिर से सुप प्रत्यय वहां उसी कारक के लिए नहीं आएगा, यह बात तो इसी न्याय से स्पष्ट हो गई। उक्तार्थानाम अप्रयोगः। तो उसके लिए अलग अधिकार की या फिर अलग सूत्र की क्या जरूरत है? ये सब किसका कहना है? ये सब वार्तिककार का कहना है, जो कि अनभिहिते इस सूत्र का प्रत्याख्यान करना चाहते हैं। अब यहां एक बात ढंग से समझ लेना, वार्तिककार यहां ये नहीं बोल रहे कि सुप प्रत्यय मत लगाओ, सुप प्रत्यय तो अवश्य लगेगा, यहां सुप प्रत्यय का प्रत्याख्यान नहीं हो रहा, यहां सिर्फ सूत्र का अधिकार का प्रत्याख्यान हो रहा है। और उसका कारण क्या है? बस लोक व्यवहार की बात बोली जा रही है, सूत्र की यहां जरूरत नहीं है, यहां कोई व्याकरण का नियम वगैरह नहीं बोला गया, इसीलिए इस सूत्र को हटा दे तो ही बेहतर है। यह सब पक्ष यहां वार्तिककार ने सामने रखा है। अब इस प्रत्याख्यान का जवाब देते हुए भाष्यकार एक बहुत ही अहम सवाल उठाते हैं। वो पूछते हैं, कहा पुनः विभक्त्यर्थः? विभक्ति प्रत्ययों का मुख्य प्रयोजन क्या है? यहां यह समझ लेना, विभक्त्यर्थ, यहां जो अर्थ शब्द आपको दिखता है उस अर्थ शब्द का प्रयोजन यह मतलब है। अंग्रेजी में मीनिंग जिसको बोलते हैं वो इसका मतलब नहीं है। विभक्ति प्रत्ययों का खुद का कोई मीनिंग नहीं होता, वो स्वार्थ में जोड़े जाते हैं। हमने पहले ही पढ़ लिया था, अनिर्दिष्टार्थाः प्रत्ययाः स्वार्थे। ये सारे विभक्ति प्रत्यय स्वार्थ में जोड़े जाते हैं, उनका खुद का कोई अर्थ नहीं होता। तो यहां भाष्यकार उस तरह के अर्थ की यानी कि मीनिंग की चर्चा नहीं कर रहे, बल्कि यहां अर्थ शब्द का प्रयोजन ये आशय है। उन विभक्ति प्रत्ययों के प्रयोजन के बारे में भाष्यकार यहां सवाल कर रहे हैं। कहा पुनः विभक्त्यर्थः?
कोई भी विशिष्ट विभक्ति प्रत्यय लगाने का मुख्य प्रयोजन क्या है? मैंने मुख्य प्रयोजन इसलिए बोला कि यहां प्रश्न एक वचन में पूछा गया है। वैसे तो विभक्ति प्रत्यय के पांच अलग-अलग प्रयोजन हम बार-बार देख चुके हैं। पद का निर्माण, पदार्थों के धर्मों का प्रकटीकरण, संख्या का निर्देश, कारक का निर्देश, संबंध का निर्देश, ये पांच अलग-अलग प्रयोजन हम देख चुके हैं। लेकिन इनमें से सबसे मुख्य प्रयोजन क्या है, ये सवाल अभिभाष्यकार ने हमारे सामने रखा है। इसके विषय में थोड़ा सा सोच लेते हैं। तो यहां पांच प्रयोजन हमारे सामने हैं। उसमें से पहला प्रयोजन पद का निर्माण और दूसरा प्रयोजन पदार्थ के धर्म का प्रकटीकरण। ये दो प्रयोजन हर किसी सुप प्रत्यय के प्रयोजन हैं। इन प्रयोजनों को पूरा करने के लिए कोई भी विशिष्ट सुप्रत्यय यानी कि सुप्रत्यय ही लगाना चाहिए या भ्याम प्रत्यय ही लगाना चाहिए, ऐसी जरूरत नहीं है। हर प्रत्यय से पद निर्माण हो जाएगा, हर प्रत्यय से पदार्थ के धर्म का भी प्रकटीकरण हो जाएगा। इसका मतलब ये दोनों किसी भी सुप्रत्यय के मुख्य प्रयोजन स्वरूप हम नहीं मान सकते, तो इन दोनों को साइड में रख देते हैं। तो अब बचे हमारे पास तीन प्रयोजन। इसमें से जो अंतिम पांचवा प्रयोजन है, संबंध का निर्देश। इसके लिए जैसे कि मैंने क्लास के शुरू में ही बोल दिया था कि संबंध के निर्देश के लिए अनभिहित अधिकार का कोई वहां प्रयोजन नहीं है। तिंग, कृत, तद्धित, समास, निपात, इनसे संबंध का निर्देश नहीं होता, सिर्फ कारक का हो सकता है। संबंध को दर्शाने का काम तो सुप प्रत्यय ही करेगा, तो वहां अभिहित अनभिहित ऐसा कोई फर्क नजर ही नहीं आता। इसलिए संबंध के विषय में अनभिहित अधिकार कुछ भी मायने नहीं रखता। इसलिए अनभिहित सूत्र की उपयोगिता की जहां चर्चा चल रही है, वहां इस पांचवें प्रयोजन को भी हम साइड में रख सकते हैं, तो उसको भी साइड में रख देंगे। तो इसके बाद हमारे पास दो विकल्प बचे। तीसरा विकल्प संख्या का निर्देश और चौथा विकल्प कारक का निर्देश। इसमें से संख्या ये भी हर प्रत्यय का प्रयोजन है, लेकिन सारे सुप प्रत्ययों से एक ही संख्या का बोध नहीं होता। कुछ सुप प्रत्ययों से एकत्व का बोध होगा, कुछ सुप प्रत्ययों से द्वित्व का बोध होगा और कुछ सुप प्रत्ययों से बहुत्व का बोध होगा। कारक के बारे में भी हम ऐसा ही कह सकते हैं, तीन तीन प्रत्ययों से कारक का निर्देश होता है। जैसे कि द्वितीया के तीन प्रत्ययों से कर्म कारक का निर्देश हो गया, कुछ जगह पे चतुर्थी के तीन प्रत्ययों से भी कर्म कारक का निर्देश होता है, कुछ अन्य स्थलों पर षष्ठी के तीन प्रत्ययों से भी कर्म कारक का निर्देश होता है, पंचमी के तीन प्रत्ययों से अपादान का निर्देश होता है। इस तरह से दोनों ही विभक्ति के मुख्य प्रयोजन के दावेदार माने जा सकते हैं। इसलिए जब किम नाम विभक्त्यर्थः ये भाष्यकार पूछ रहे हैं, तब वहां इन दोनों में से किसी एक का हमें चयन करना है कि विभक्ति का मुख्य प्रयोजन संख्या हो गया या फिर विभक्ति का मुख्य प्रयोजन कारक हो गया। ये एक अहम सवाल भाष्यकार ने हमारे सामने यहां रख दिया। तो अब इस विषय को लेकर यहां कुछ वैयाकरण ऐसा मानते हैं कि संख्या यानी कि वचन ही विभक्ति का मुख्य प्रयोजन है और कारक तो होगा ही, लेकिन वो गौण हो गया। मतलब कि अगर दो प्रयोजनों में, जैसे कि दो छात्रों में पहला कौन और दूसरे नंबर का कौन, ये हमें जब डिसाइड करना पड़ता है तो कुछ निष्कर्ष लगा के हम ये पहला और ये दूसरा ये बोल देते हैं। उसी तरह से कारक भी प्रयोजन अवश्य है, लेकिन वो संख्या जितना मुख्य प्रयोजन नहीं है। तो प्रधान प्रयोजन हो गया संख्या और गौण प्रयोजन हो गया कारक। जैसे कि वाक्यपदीयम में भर्तृहरि बोलते हैं, वाचिका द्योतिका वापि संख्यानाम वा विभक्तयः। विभक्ति प्रत्यय संख्याओं के वाचक रूप में प्रयुक्त होते हैं। तो यहां भर्तृहरि ने कौन से पक्ष का समर्थन किया है? तो पहला पक्ष जिसमें संख्या ही विभक्ति का मुख्य अर्थ है, कारक ये विभक्ति का गौण अर्थ है, उस अर्थ का यहां भर्तृहरि ने पुरस्कार किया है। तो इस पक्ष के पुरस्कर्ता विभक्ति के प्रयोजन का निर्देश कैसे करेंगे? तो वो बोलेंगे कारकाश्रिता या संख्या सा विभक्त्यर्थः। तो संख्या विभक्ति का प्रयोजन कहलाएगी और कारक उस संख्या के आश्रय में गया है। कारकाश्रिता या संख्या सा विभक्त्यर्थः। तो मुख्य प्रयोजन हो गया संख्या और वहां कारक भी, जैसे मां के साथ बच्चा जाता है उसी प्रकार संख्या के साथ कारक भी वहां गौण स्वरूप से आ गया।
ये एक पक्ष हो गया। इस पक्ष में संख्या को प्रधानता मिली। अब दूसरा पक्ष इसके बिल्कुल विरुद्ध है। इस पक्ष के पुरस्कर्ता ये बोलेंगे कि कारक ही विभक्ति का मुख्य प्रयोजन है, विभक्ति प्रत्यय कारक के वाचक रूप में प्रयुक्त होते हैं। अब यहाँ संख्या भी आएगी, लेकिन पिछले पक्ष के उल्टा यहाँ हो जाएगा। यहाँ कारक मुख्य है और संख्या को यहाँ गौण माना जाएगा। इसलिए हम इस पक्ष के बारे में क्या बोल सकते हैं? संख्याश्रितम यत् कारकम सहा विभक्त्यर्थः। कारक प्रधान हो गया, संख्या गौण हो गई, संख्या जिसके आश्रय से रहती है उस कारक को विभक्ति का मुख्य अर्थ बोल सकते हैं। तो कारक मुख्य प्रयोजन हो गया और संख्या गौण प्रयोजन हो गया। इस तरह से विभक्ति का मुख्य प्रयोजन क्या है, इस सवाल को लेकर दो पक्ष बन गए। भाष्यकार ने इन दोनों पक्षों का स्वीकार किया है। सबसे पहले वो बोलते हैं एकत्वादयः विभक्त्यर्थाः। विभक्ति के प्रयोजन क्या है? तो एकत्व, द्वित्व, बहुत्व, संख्या, ये विभक्ति के प्रयोजन है। ये हो गया पहला पक्ष। और अगले ही पल वो बोलते हैं कर्मादयः विभक्त्यर्थाः। विभक्ति का मुख्य प्रयोजन क्या है? कर्म इत्यादि कारक है। तो ये दूसरा भी पक्ष उन्होंने अपने सामने रख दिया। इस तरह से भाष्यकार इन दोनों पक्षों को हमारे सामने भाष्य में रख रहे हैं। इन दोनों ही पक्षों को इस तरह से प्रस्तुत करके भाष्यकार अब ये बोलते हैं कि अगर हमने कारक को, यानी कि दूसरा पक्ष, कारक को विभक्ति का मुख्य प्रयोजन मान लिया, तो फिर अनभिहित अधिकार का हम अवश्य ही प्रत्याख्यान कर सकते हैं। जो दो पक्ष हमने बोले उसमें से दूसरे पक्ष का अगर स्वीकार हमने किया तो हम अनभिहित अधिकार का बिल्कुल प्रत्याख्यान कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं? क्योंकि वही सब जो वार्तिककार ने बोल दिया है। एक बार तिंग वगैरह से कारक का निर्देश करने पर, लोक व्यवहार के बल पर, उक्तार्थानाम अप्रयोगः इस न्याय से वहाँ कारक के निर्देश के लिए सुप्रत्यय का प्रयोग वैसे भी नहीं होगा, इसलिए उसको बोलने के लिए अलग अधिकार की जरूरी नहीं, वगैरह वगैरह। इसलिए यहाँ भाष्य की बिल्कुल अंतिम पंक्ति यदि हम देख ले तो वहाँ भाष्यकार क्या बोलते हैं?
अथ ही कर्मादयः विभक्त्यर्थाः, यदि कर्म इत्यादि कारक विभक्ति के मुख्य प्रयोजन स्वरूप माने गए तो न अर्थः अनभिहिताधिकारेण, अनभिहिते अधिकार की कोई जरूरत नहीं। कर्म आदि कारक को विभक्ति के मुख्य प्रयोजन स्वरूप मानने पर अनभिहिते अधिकार की कोई जरूरत नहीं। इस सूत्र का अवश्य ही हम प्रत्याख्यान कर सकते हैं। ये किस पक्ष में बोला? दूसरे पक्ष में, जहां कारक विभक्ति का मुख्य अर्थ है, उस पक्ष में भाष्यकार ने वार्तिककार के मत का समर्थन करके सूत्र का खंडन कर दिया। अब पहला पक्ष, अगर संख्या को विभक्ति का मुख्य प्रयोजन माना जाए तो फिर अब हमें भाष्यकार ये बतलाएंगे कि इस पक्ष में अनभिहिते इस अधिकार की बिल्कुल जरूरत है। यहां इस पक्ष में अनभिहिते अधिकार का प्रत्याख्यान नहीं हो सकता, उसकी यहां जरूरत है। क्यों जरूरत है? क्योंकि यहां उक्तार्थानाम अप्रयोगः इस न्याय से काम नहीं बन रहा। अगर उक्तार्थानाम अप्रयोगः इस न्याय से काम बन जाता तो अनभिहित अधिकार की जरूरत नहीं थी, लेकिन इस पक्ष में उक्तार्थानाम अप्रयोगः इस न्याय से काम नहीं बन रहा। क्यों नहीं बन रहा? क्योंकि कृत तद्धित समास इत्यादि से संख्या का निर्देश तो नहीं हो रहा, उनसे तो सिर्फ कारक का निर्देश हो रहा है, संख्या तो उनसे उक्त है ही नहीं। तो अगर संख्या पहले से उक्त नहीं है तो फिर उक्तार्थानाम अप्रयोग ये न्याय कहां से आ गया? तो उस संख्या को दिखाने के लिए वहां विभक्ति प्रत्यय जरूर आएंगे। अब यह समझ लेना, विभक्ति प्रत्यय लाने में हमें कोई दिक्कत नहीं है, विभक्ति प्रत्यय वैसे भी पद निर्माण के लिए आएंगे, लेकिन समस्या यह है कि उक्तार्थानाम अप्रयोगः इस न्याय के यहां न होने से गलत विभक्ति प्रत्यय यहां आ सकते हैं, उनको रोकने के लिए अनभिहित अधिकार जरूरी है। एक उदाहरण से समझा देता हूं। णवुल त्रुचौ सूत्र ले लो। णवुल त्रुचौ इस सूत्र से विहित णवुल प्रत्यय कर्ता के अर्थ का निर्देश करता है, यानी कि पच धातु को णवुल प्रत्यय लगाकर बना हुआ पाचक शब्द कर्तृवाचक है।
इस पाचक शब्द से संख्या का निर्देश नहीं हो रहा, सिर्फ कारक का निर्देश हो रहा है। इसलिए संख्या के निर्देश के लिए यहां विभक्ति प्रत्यय जरूर आएगा। यहां उक्तार्थानाम अप्रयोगः न्याय नहीं लग रहा, क्योंकि कृत प्रत्यय से संख्या का निर्देश नहीं हो रहा, सिर्फ कारक का निर्देश हो रहा है। तो संख्या के अर्थ को दिखाने के लिए विभक्ति प्रत्यय लाना पड़ेगा। कौन सा विभक्ति प्रत्यय यहां आ जाएगा? तो यहां विभक्ति प्रकरण में सारे ही विभक्ति प्रत्यय संख्या को दिखाते हैं, प्रथमा का भी, द्वितीया का भी, तृतीया का भी, सारे विभक्ति प्रत्यय संख्या को दिखाएंगे। तो वहां उचित प्रत्यय, यानी कि मान लेते हैं हमें एकत्व की विवक्षा है, तो यहां एकवचन का विभक्ति प्रत्यय हमें लगाना होगा। फिर भी प्रॉब्लम है, प्रथमा से लेकर सप्तमी तक सारे ही विभक्ति प्रत्ययों में वहां एक वचन का प्रत्यय है, तो उनमें से यहां किस विभक्ति प्रत्यय का चयन करेंगे? तो यहां इतने सारे विकल्प प्रथमा द्वितीया से लेकर सप्तमी तक हमारे सामने उपस्थित होने पर उस प्रत्यय का हम चयन करेंगे जिससे बाकी दोष निर्माण ना हो। कैसे दोष निर्माण ना हो? जैसे कि गलत कारक का निर्देश ना हो। यह ढंग से समझ लेना, अगर पाचक शब्द से पच धातु के कर्ता का निर्देश हो रहा है तो ऐसी स्थिति में संख्या के निर्देश के लिए जानबूझकर कर्म कारक वाला या अधिकरण कारक वाला विभक्ति प्रत्यय वहां लाना अनुचित होगा। वहां वैसा विभक्ति प्रत्यय लाना चाहिए जो या तो किसी कारक का ही निर्देश ना करे, क्योंकि हम तो संख्या के लिए प्रत्यय लेके आ रहे हैं, तो ऐसा विभक्ति प्रत्यय वहां आना चाहिए जो या तो कारक का निर्देश ही ना करे, या फिर अगर कर रहा है तो उचित कारक का, यानी कि पाचक शब्द के संदर्भ में कर्तृ कारक का निर्देश करे। वैसे तो फिर से एक बार बोल देता हूं, विभक्ति प्रत्यय से कारक के निर्देश की जरूरी नहीं है, लेकिन अगर आ ही रहा है तो सही कारक आए, यही हमारा यहां चिंतन है। तो इस बात के आधार पर यहां कौन-कौन से विभक्ति प्रत्यय आ सकते हैं? तो सबसे पहले प्रथमा का आ सकता है, क्योंकि वो कारक विभक्ति नहीं है। और कौन सा आ सकता है? तो यहां तृतीया का आ सकता है, क्योंकि कर्तृकर्णयोस् तृतीया से तृतीया विभक्ति कर्ता को दिखाएगी। और कौन सा आ सकता है? तो यहां षष्ठी का भी आ सकता है, क्योंकि कर्तृकर्मणोः कृति इस सूत्र से कृत प्रत्यय के योग में कर्ता की षष्ठी होती है। हमने तो णुवुल प्रत्यय लगाया था, तो कर्तृकर्णो कृति उसी संदर्भ का सूत्र है, तो ये भी सूत्र षष्ठी विभक्ति को वहां लेके आएगा। इस तरह से प्रथमा, तृतीया और षष्ठी ये तीन विकल्प हमारे सामने आ गए।
अब इन तीनों में से किसका हम चयन करेंगे? तो परत्व से विप्रतिषेधे परम कार्यम से यहां षष्ठी विभक्ति आ जाएगी, क्योंकि इन तीन सूत्रों से प्रथमा का सूत्र है प्रातिपदिकार्थलिंग परिमाण वचन मात्रे प्रथमा, उसका नंबर हो गया टू थ्री फोर्टी सिक्स। तृतीया का सूत्र है कर्तृकर्णयोस्तृतीया, उसका नंबर हो गया टू थ्री एटीन, वो तो पहले आ गया, और बाद में षष्ठी विभक्ति का कर्तृकर्मणोः कृति टू थ्री सिक्सटी फाइव। तो परत्व के आधार पर यहां षष्ठी विभक्ति का प्रत्यय आ जाएगा और यहां पाचकः इसकी जगह पाचकस्य ये अपप्रयोग होने लगेगा। यहां ये समझ लो, यहां उक्तार्थानाम अप्रयोगा ये न्याय नहीं लग रहा, क्योंकि ये संख्याकृत प्रत्यय से उक्त है नहीं। नागेश यहां इस विषय में और भी स्पष्टीकरण दे देते हैं। उक्तार्थानामिति न्यायः शास्त्रोपात्त प्रधानार्थ विषये एव। उक्तार्थानाम ये न्याय प्रधान विषय के लिए ही होता है और प्रधान विषय है संख्या, वो तो उक्त है नहीं, इसलिए यहां तीनों विभक्ति प्रत्ययों से कोई भी विभक्ति प्रत्यय आने पर कोई दिक्कत नहीं होगी। फिर यहां विप्रतिषेध से षष्ठी का प्रत्यय आने लगेगा और उससे समस्या निर्माण हो जाएगी। ऐसी जगहों पर जहां उक्तार्थानाम इस न्याय से काम नहीं चल रहा, वहां अनभिहित अधिकार की जरूरत है। ये अनभिहित अधिकार क्या बोलेगा? तो ये बोलेगा कि कारक ये विभक्ति का मुख्य विषय हो या गौण विषय हो, उसके बारे में चिंता मत करो। अगर कारक का पहले से निर्देश हो रहा है तो उस कारक का निर्देश फिर से विभक्ति प्रत्यय से नहीं होना चाहिए। फिर से सुनो, पहले पक्ष में जहां कारक को विभक्ति का मुख्य विषय माना गया है, वहां उक्तार्थानाम अप्रयोगः इस न्याय से काम चल गया, इसलिए वहां अनभिहित अधिकार की जरूरत नहीं। लेकिन दूसरे पक्ष में जहां संख्या को विभक्ति का मुख्य प्रयोजन मान लिया, वहां उक्तार्थानाम अप्रयोगः ये न्याय काफी नहीं है, क्योंकि उस न्याय से प्रधान विषय का यानी कि संख्या का निर्देश होगा। हमें कारक के बारे में ये न्याय लगाना है, इसलिए वहां अनभिहित अधिकार आवश्यक है। ये अनभिहित अधिकार यहां क्या बोलेगा? तो वो ये बोलेगा कि कारक गौण होने पर भी कृत आदि प्रत्ययों से अगर उनका निर्देश हो जाता है तो फिर विभक्ति प्रत्यय से फिर से उसका निर्देश नहीं होता।
अब इस अधिकार को सामने रखते हुए हमारे पास जो तीन विकल्प थे, प्रथमा, तृतीया और षष्ठी, इनको एक बार देख लेते हैं, इनकी जांच कर लेते हैं। तो इनमें से तृतीया और षष्ठी से कारक का भी निर्देश हो रहा है, षष्ठी से भी कर्तृकारक का निर्देश हो रहा है, तृतीया से भी कर्तृकारक का निर्देश हो रहा है। तो फिर उन दोनों को यहां आने से अनभिहिते के अधिकार ने रोक दिया और परिणाम स्वरूप प्रथमा का प्रत्यय ही एकमात्र विकल्प के रूप में बच गया, जिसको लगाकर पाचकः ये साधु पद अब सिद्ध हो गया। इसलिए संक्षेप में कर्मादयः विभक्त्यर्थाः इस पक्ष में उक्तार्थानाम अप्रयोगः इसी न्याय से काम चल जाने से अनभिहित अधिकार का प्रत्याख्यान कर सकते हैं, लेकिन एकत्वादयः विभक्त्यर्थाः, संख्याः विभक्त्यर्थाः इस पक्ष में उस न्याय से काम नहीं हो रहा, इसलिए वहां कारक विभक्ति को दूर रखकर प्रथमा का विधान करने के लिए अनभिहित अधिकार का होना जरूरी है। और यही भाष्यकार ने अंते स्पष्ट किया है। जैसा मैंने अभी बोला, कृत प्रयोगे परत्वात् षष्ठी प्राप्नोति, प्रथमा तृतीया और षष्ठी में जब कंपटीशन हो गई तो षष्ठी विभक्ति आ गई, उसका प्रतिषेध करना है, तत्प्रतिषेधार्थम अनभिहिते अधिकारः कर्तव्यः। कथं कर्तव्यः? यदि एकत्वादयः विभक्त्यर्थाः, एकत्वादि संख्या विभक्ति के अर्थ है, इस पक्ष में यह सब बोला गया है। अगर हमने दूसरा पक्ष ले लिया कर्मादयः विभक्त्यर्थाः, तो फिर अनभिहित अधिकार की कोई जरूरत नहीं। यही बात उद्योत में नागेश और भी स्पष्ट कर देते हैं। प्राधान्येन विभक्ति द्योत्या संख्या एव कारकं तद्विशेषणेन तदा इदं सूत्रं कार्यम्। जब संख्या मुख्य है और कारक विशेषण है तभी इस सूत्र का, इस अधिकार का प्रयोग होगा। यही आगे भी सारे सूत्रों में समझना चाहिए। उक्तार्थानामिति न्यायः शास्त्रोपात्त प्रधानार्थ विषये एव कारकस्य प्राधान्येन तत्त्वे तु व्यर्थम्। उक्तार्थानाम् अप्रयोगः ये न्याय शास्त्र रूप से प्रधान विषय के लिए ही उपयुक्त होता है, इसलिए विभक्ति से कारक का निर्देश मुख्य मानने पर इस न्याय के बल पर अनभिहित सूत्र व्यर्थ हो जाएगा, लेकिन विभक्ति से संख्या के निर्देश को मुख्य मानने पर इस अधिकार की अवश्य ही उपयुक्तता है।
अब इस सारी चर्चा की पार्श्वभूमि पर काशिकाकार का वो अंतिम विधान जो हमने पिछले क्लास में छोड़ दिया था, अब हमें ठीक से समझ में आ जाएगा। यहां काशिकाकार यही बात बोल रहे हैं, बहुषु बहुवचनम इत्येवं आदिना संख्यावाच्यत्वेन विभक्तीनाम उपदिष्टाः। बहुषु बहुवचनम और द्वेकयोर्द्विवचनैकवचने इन सूत्रों से बहुवचन, द्विवचन और एक वचन संज्ञक प्रत्ययों का संख्या के लिए विधान किया गया है। इस संख्या को जब विभक्ति का हम मुख्य अर्थ मानते हैं, संख्या वाच्यत्वेन विभक्ति नाम उपदिष्टाः, संख्या को जब विभक्ति का मुख्य अर्थ मानते हैं तब वहां विशेषण स्वरूप जो कारक उपस्थित हो जाएंगे, मुख्य हो गई संख्या तो बाद में विशेषण रूप हो गए कारक, तत्र विशेषणार्थम इदमारभ्यते, वो विशेषण स्वरूप जो कारक वहां उपस्थित हो जाएंगे उनका अभिधान न होने पर इस अधिकार के विभक्ति प्रत्यय प्रयुक्त हो सकते हैं। अनभिहित कर्मादि आश्रयेषु एकत्वादिषु द्वितीयादयः वेदितव्याः। अनभिहित कर्मादि आश्रयेषु, ये बहुव्रीहि समास है। अनभिहिताः कर्मादयः आश्रयः येषां, जिन संख्याओं का आश्रय लेकर ये कर्मादि कारक रहते हैं, वो कर्मादि कारक अगर अनभिहित है तो क्या बोलेंगे? अनभिहित ऐसे कर्मादि कारक जिनके आश्रय में रहते हैं, उस संख्या के निर्देश के लिए द्वितीय विभक्ति और बाकी विभक्ति के प्रत्यय प्रयुक्त हो जाएंगे। इसका मतलब क्या हुआ कि देवदत्तः कटम करोति, इस वाक्य में कटम इस शब्द में विद्यमान अम प्रत्यय किसका निर्देश करता है? ऐसा पूछने पर अम प्रत्यय कर्म का निर्देश करता है, ये जवाब काफी नहीं है, बल्कि वहां यह बोलना चाहिए कि अनभिहित कर्म जिसके आश्रय में रहता है उस एक वचन का निर्देश अम प्रत्यय कर रहा है। यहां संख्या मुख्य हो गई और कारक विशेषण हो गया। अनभिहित कर्म कारक जिसके आश्रय में रहता है उस एक वचन का निर्देश अम प्रत्यय कर रहा है।
और यही बात अगले सूत्र में कर्मणि द्वितीया, इस सूत्र में भी काशिकाकार बोलते हैं। ये वाक्य भी अब ढंग से आपको समझ में आ जाएगा। कर्मणि कारके या संख्या तत्र द्वितीया विभक्ति भवति। अनभिहित ऐसा जो कर्म कारक, उससे युक्त जो संख्या, उसका निर्देश द्वितीया विभक्ति से होता है। इस तरह से यहां भाष्यकार ने संख्या ही कारक का मुख्य प्रयोजन है, इस पक्ष में अनभिहिते अधिकार का समर्थन किया है। यदि कारक विभक्ति का मुख्य प्रयोजन माना जाए तो अनभिहित अधिकार हटा सकते हैं। यही बात काशिकाकार ने भी यहां दोहराई है। कर्मणि कारके या संख्या, ये बोलकर उन्होंने अनभिहित अधिकार किस पक्ष में मायने रखता है उस पक्ष का बिल्कुल ढंग से यहां स्पष्टीकरण दे दिया है। इसी तरह से अनभिहिते इस सूत्र का अध्ययन समाप्त हो गया।